Hello everyone, I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे इस पेंडेमिक की सिचुएशन में और सभी ज़रूरी प्रिकॉशंस ले रहे होंगे। सो गाइज, इस वीडियो में हम आज स्पोकन इंग्लिश से रिलेटेड कुछ सेंटेंसेस डिस्कस करेंगे। ओके, सो आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इस प्रकार के सेंटेंसेस जिनमें कुछ लोगों को प्रॉब्लम्स आती हैं। ओके, या कोई यदि सामने वाला उस सेंटेंस को बोल देता है तो हमें समझने में कहीं ना कहीं थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है। तो इसी तरह के सेंटेंसेस को आज हम डिस्कस करेंगे। It is no use plus verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। देखिए, जब हम इस प्रकार से कोई सेंटेंस बोलते हैं या कोई वाक्य बोलते हैं कि इस काम को करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, उससे पूछने का कोई फ़ायदा नहीं है, उसके साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो इस तरह के सेंटेंसेस में हमें किस प्रकार से अपना जो स्ट्रक्चर होता है उसको बनाना होता है, किस तरह से हमें सेंटेंस को बोलना होता है, तो हम डिस्कस करते हैं। देखिए, it is no use going there. अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है वहाँ जाकर कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, देखिए जनरली हम इस तरह के सेंटेंसेस को बोलते हैं it is no use of going there, लेकिन हम यहाँ पर ऑफ यूज़ नहीं कर रहे हैं। ओके, हम यहाँ पर ऑफ यूज़ नहीं कर रहे हैं, ये स्ट्रक्चर बिल्कुल सही है। कुछ लोग जो नए हैं इंग्लिश में, जिनको ज़्यादा इंग्लिश की नॉलेज नहीं है, उनको ये सेंटेंस कुछ ऑकवर्ड सा लग सकता है क्योंकि यहाँ पर ऑफ का यूज़ नहीं हुआ है। ये फैशन में इसी तरह के सेंटेंस यूज़ होते हैं। Okay, it is no use going there, वहाँ जाकर कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, इसी तरह से आप दूसरा सेंटेंस ले सकते हैं, it is no use asking him, उससे पूछकर कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, उससे पूछकर कोई फ़ायदा नहीं है। अब आपको ये स्ट्रक्चर याद रखना है, इट इज़ नो यूज़, उसके बाद आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है, उसके बाद आपको हिम लिख देना है, यानी जो भी आने वाला वर्ड है वो आपको लिख देना है। ओके, थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, it is no use worrying, चिंता करने में कोई फ़ायदा नहीं है या चिंता करने का कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, इसी तरह से आप फोर्थ एग्जाम्पल देख सकते हैं, it is no use arguing with him, उसके साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, उसके साथ बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। फिफ्थ सेंटेंस देखते हैं, it is no use discussing this matter again, ये मैटर डिस्कस करने का या ये मैटर या ये मामला दोबारा डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ बात ऐसी हो जाती है कि दोबारा बात को यदि हम उठाते हैं तो प्रॉब्लम्स होती हैं या कुछ डिसअपॉइंटमेंट हो जाती है, तो इसी तरह से आप इस सेंटेंस को यूज़ कर सकते हैं अपने डेली लाइफ में। इस मैटर को दोबारा उठाने का या दोबारा यूज़ करने का कोई फ़ायदा नहीं है। It is no use discussing this matter again, इस मामले को दोबारा डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। ओके ओके नेक्स्ट देखते हैं हम इज इट एनी यूज। जब हम क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या इस मामले को उठाने का कोई फ़ायदा है, क्या उससे ये क्वेश्चन दोबारा पूछने का कोई फ़ायदा है? क्या चिंता करने का कोई फ़ायदा है? तो जब हम इस तरह के सेंटेंसेस पूछते हैं तो इसी को आप इंटेरोगेटिव में पूछ सकते हैं, is it any use, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा सकते हैं। Is it any use worrying, चिंता, क्या चिंता करने का कोई फ़ायदा है? इस तरह से आप इस सेंटेंस को बोल सकते हैं। Next is, next is what is, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। अब ये भी इंटरोगेटिव है, ये है डब्ल्यू एच फैमिली वाला। अब यहाँ पर पूछ रहे हैं इस चीज को करने का क्या फायदा है। ओके, तो इसी तरह से आप इस सेंटेंस को भी बोल सकते हैं, व्हाट यूज इज वरिंग, चिंता करने का क्या फायदा है, यहाँ पर आप पूछ सक-, पूछ सकते हैं। इसी तरह से आप अदर सेंटेंस में भी इसको यूज कर सकते हैं कि what use is asking him, उससे पूछने का क्या फायदा है। इस तरह से आप इस सेंटेंस को बोल सकते हैं। ओके, वैसे जनरली जो होता है, ये सेंटेंस जो जनरली बोले जाते हैं वो इस तरह से बोले जाते हैं कि आपको यहाँ पर ऑफ यूज़ करना होता है। जनरली जो लोग बोलते हैं वो यहाँ पर ऑफ यूज़ करते हैं, but I would like to recommend you that stop using of and use this sentences like this, because in the modern time you have to speak like others. Okay, यदि आप पुराने लेवल की इंग्लिश बोलते रहेंगे तो कहीं ना कहीं आपको अजीब लगेगा कि ये किस तरह से बोल रहा है और मैं किस तरह से बोल रहा हूँ, तो आपको कहीं ना कहीं नई चीज़ों को अडोप्ट करना चाहिए। ओके, सो नेक्स्ट जो हम डिस्कस करने वाले हैं, हम डिस्कस करने वाले हैं जिसे करने की आपकी कोई इच्छा होती है। जैसे आपने कहा कि मेरा पानी पीने का मन है, मेरा नहाने का मन है, मेरा वहाँ जाने का मन है। तो इसी तरह के सेंटेंसेस को यूज़ करने के लिए, इसी तरह के सेंटेंसेस को बोलने के लिए आपको यूज़ करना होता है subject plus feel like plus verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। ओके, यदि आप कहना चाहते हैं मेरा कुछ खाने का मन है तो आप कहेंगे I feel like eating something, I feel like eating something, मेरा कुछ खाने का मन है। I don't feel like working here, मेरा यहाँ काम करने का मन नहीं है। जब आपका किसी चीज़ को करने का मन होता है या नहीं होता है तब हम इस तरह के स्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं। I feel like having a hot cup of tea, मेरा गर्म चाय पीने का मन है। ओके, जब किसी चीज़ को आपका करने का मन होता है। ओके, ओके, नेक्स्ट देखते हैं I feel like going for swim, मेरा स्विम करने जाने का मन है। I feel like slapping his face, मेरा उसके चेहरे पर चांटा लगाने का मन है। Okay, next do you feel like a tea, क्या आपका चाय का मन है। Next I feel like a bath, मेरा नहाने का मन है। तो इसी तरह से आप इन सेंटेंसेस को यूज कर सकते हैं। ओके, सो गाइज इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे। Thank you so much for watching this video. Okay, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। ओके, ओके, सो इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। Thank you so much for watching this video. Bye.